नमस्ते, आज मैं पंचमेल दाल या पंचरत्न दाल और दाल बाटी की रेसिपी लेकर राजस्थान की बहुत ही फेमस रेसिपी है, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके लिए मैंने पंचमेल पंचमेल दाल, ये पांच दाल मिक्स होते हैं, आप अलग अलग भी ले सकते हैं, इस तरह से आपको मार्केट में मिल जाएंगे। ये मैंने लगभग 180 ग्राम मैंने लिया है। इसे पानी में डालकर आप एक घंटे के लिए भिगो के रख दीजिएगा। फिर इसे आप कुकर में डालकर तीन चार सीटी लगने तक आप इसे पका लीजिएगा। इसमें आप हल्दी आधा चम्मच और नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिएगा और इसे तीन सीटी लगने तक पकाइएगा। इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालिए, दाल गाढ़ी बनती है और बहुत ही हेल्दी है, तो आप इसे बनाइएगा, खाइएगा, बहुत ही अच्छी भी लगती है खाने में। अब हमारी उधर दाल उबल गई है, उसे हम गैस से निकलने के लिए छोड़ देंगे। तो मैंने कढ़ाई ले ली, उसमें मैंने घी एक चम्मच और मैंने बटर दो चम्मच। आप इस आप अपने अकॉर्डिंग घी बटर कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर मैंने आधा चम्मच जीरा लिया है, इसमें मैंने तेज पत्ता दो डाले हैं। आप जीरा आधा चम्मच एक चम्मच कम ज़्यादा ले सकते हैं। फिर मैंने इसमें तीन मिर्च डाली है। मिर्च भी आप अपने अकॉर्डिंग, तीखा के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लीजिएगा, कि बहुत सारे लोग हैं जिन्हें तीखा नहीं भी पसंद होता है। ऐसा मैंने लहसुन को छः लहसुन के कलियों को बारीक चॉप करके डाल दिया है। मैंने एक प्याज को बारीक कट करके डाल दिया है। इन सब चीज़ों को हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे इस तरह से। इसमें मैंने हल्दी आधा चम्मच, धनिया पाउडर एक चम्मच, गरम मसाला आधा चम्मच और लाल मिर्च एक चम्मच। इन सब चीज़ों से पंचमेल दाल का स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है। और नमक स्वाद अनुसार डालिएगा, हमने दाल में भी यूज किया है तो ध्यान रखिए उसके अकॉर्डिंग इसमें नमक डालिएगा। इन सब चीज़ों को हम इस तरह से भूंज लेंगे। फिर मैंने दो बारीक कटे हुए टमाटर डाले हैं। ये दाल बहुत ही अच्छी और बहुत ही हेल्दी होती है। आप ये रोटी, पराठा, बाटी, पूड़ी किसी के साथ भी खा सकते हैं, राइस के साथ भी खा सकते हैं। तो इसे बनाइए, खाइए, अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। Thank you so much मेरे चैनल को प्यार देने के लिए, सपोर्ट करने के लिए। तो इस तरह से देखिए हमारी ये जो हमने दाल उबाली थी वो इसमें हम डाल देंगे। इसकी थिकनेस अभी ज़्यादा है तो आपको कितनी गाढ़ी या पतली रखनी है उसके अकॉर्डिंग आप इसमें पानी डालिएगा। पर ये दाल थोड़ी सी गाढ़ी अच्छी लगती है तो इसको गाढ़ी ही रहने दीजिएगा। तो ये बहुत ही आपको अच्छी लगेगी खाने में। सिर्फ मैंने थोड़ा सा पानी डाला है, देखिए इस तरह से। ये ऑलरेडी पकी हुई है, हमने मसाले भूंज लिए तो इसे हमें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें हम थोड़ा सा धनिया के पत्ते डालेंगे और थोड़ी देर के लिए, मुश्किल से दो मिनट के लिए आप इसे हल्का सा, ताकि मसाले सब एक दूसरे से मिल जाए, उसका सबका फ्लेवर मिक्स हो जाए।
अब देखिए इधर हम दाल हमारी तैयार हो गई है। अब इसे देखिए मैंने बाउल में निकाल दिया, थोड़ा धनिया से मैंने गार्निशिंग कर ली है। ये हमारी पंचरत्न दाल या पंचमेल दाल तैयार हो गई है। देखिए अब चलिए हम बाटी की तैयारी करते हैं। उसके लिए मैंने एक कप दरदरा या मोटा गेहूँ का आटा लिया। आप नॉर्मल आटा भी ले सकते हैं, मेरे पास थी तो मैंने ये डाला, इससे बाटी हमारी बहुत अच्छी बनेगी। मैंने आधा कप सूजी डाली है। उसके बाद दो चम्मच बेसन डाले हैं। आप किसी कटोरी के नाप से भी आप ये बना सकते हैं। एक कटोरी लें आटा तो आधा कटोरी सूजी और दो चम्मच बेसन। अब इसमें नमक स्वाद अनुसार डाल लेंगे। उसके बाद इसमें हम आधा चम्मच अजवाइन को हल्का सा हाथ में क्रश करके डाल देंगे। इस तरह से अगर आप बाटी बनाते हैं तो आपकी बाटी बहुत ही अच्छी बनेगी। राजस्थान की फेमस डिश है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब घी हम लगभग इसमें एक या दो चम्मच, आप जैसा घी खाना पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग कम ज़्यादा घी आप कर सकते हैं। तो घी से फ्लेवर बहुत ही बढ़ जाता है। अब इसमें हम आधा कप या कटोरी जिससे भी आप मेजर कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप इसमें दूध डाल दीजिएगा। और ये आटा काफ़ी सख्त इसे गूंथना रहता है। देखिए मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने ऊपर से एक चम्मच और दूध डाला है। तो आपके आटे की कंसिस्टेंसी कैसी है, आ, मोटा है या पतला है, उसके अकॉर्डिंग दूध एक दो चम्मच एक्स्ट्रा लग सकता है। देखिए कड़ा आटा आपको लगा कर रख देना है। ये बाटी आज मैं appe मेकर में बनाऊंगी। इसमें बहुत ही आसान है, लगभग सबके पास होती है, तो आप इसमें बनाइएगा तो काफ़ी अच्छी और काफ़ी जल्दी बन जाती है। या फिर आप कढ़ाई गर्म करके उसमें स्टैंड रख कर आप उस तरह भी बाटी बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने डिवाइड कर लिया है। अब इस तरह से हम बाटी तैयार कर लेंगे। ये बाटी बहुत ही अच्छी लगती है खाने में, काफ़ी हेल्दी और टेस्टी है। तो आप ये डिनर में बनाकर खाएं, बहुत ही अच्छी लगती है। लंच में भी बनाकर खा सकते हैं। देखिए इस तरह से हम बाटी सब तैयार कर लेंगे और उधर हम appe मेकर को थोड़ा सा गर्म कर लेंगे या फिर प्री हीट कर लेंगे कुछ देर के लिए। और सब में हम थोड़ा थोड़ा सा घी डाल देंगे। कम से कम appe मेकर को आप चार से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर प्री हीट कर लें ताकि वो थोड़ी सी गर्म रहे तो आपकी बाटी अच्छे से पक जाएगी। देखिए इस तरह से हम घी डाल दिया, आप सबको इस तरह से डाल देंगे और सभी को हमें golden colour, golden brown colour होने तक अच्छे से पलट पलट कर सेक लेना है। देखिए उतना से हमने इतने सारे हमारी बाटी तैयार हो गई है। लगभग ग्यारह बारह बाटी उससे तैयार हो गई है। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो बस इसकी मेजरमेंट आप डबल कर लीजिए, आप ज़्यादा बाटी आराम से बना सकते हैं। देखिए कितनी अच्छी तरह से हो रही है। तो बहुत ही आसान तरीके से आप घर पर दाल बाटी बनाकर खा सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं, खिला सकते हैं। आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लग रही है, देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें। देखिए मैंने थोड़ा सा घी और डाला है। घी डालने से फ्लेवर बहुत ही बढ़ जाता है, पर आपको अगर घी ना पसंद हो तो आप इस तरह से भी बाटी सेक सकते हैं विदाउट घी का।
देखिए लगभग ये हमारी अब तैयार होने वाली है। देखिए कितनी अच्छे से ये फट रही है। फटने का मतलब है कि हमारी बाटी अब अच्छे से अंदर से सीख गई है। आप हल्का आटा, अगर मोटा आपका आटा दरदरा हो तो उससे बाटी और भी अच्छी बनती है, पर नॉर्मल आटे से भी आप बाटी आसानी से बना सकते हैं। तो देखिए अब हमारी लगभग ये बाटी भी बन चुकी है। देखिए मैं इसे निकाल लूँगी। देखिए कितनी अच्छी ये बनी है। इस तरह से पलट पलट कर आप इस तरह के कलर आ जाए जब हल्का सा मैं ऊपर से घी डालूंगी, ऑप्शनल है, आप ना भी डालें तो अच्छी लगे, पर डालने से इसका फ्लेवर दुगना हो जाता है। देखिए इस तरह से हमारी ये बाटी बन गई है। देखिए हमारी दाल बाटी रेडी हो गई, पंचरत्न दाल और बाटी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। Thank you so much.